Hello students, welcome again to learn with Ditiman. आज हम करने वाले हैं टेंथ क्लास की polity का सेकंड चैप्टर, केंद्र सरकार का सेकंड पार्ट। तो देखिए चैप्टर जो है वो काफी बड़ा है, मात्र तीन चैप्टर ही हैं आपके टेंथ क्लास में और आपके एग्जाम के अकॉर्डिंग बिल्कुल नोट्स के रूप में ही मैं आपको करवा रही हूँ। एक भी प्रश्न जो है वो आपके लिए ऐसा नहीं है कि आप उसको साइड में रख देंगे, हर प्रश्न जो है वो आपके लिए इम्पोर्टेंट है। यदि वास्तव में आप पढ़ाई कर रहे हैं तो आपको बिल्कुल अच्छे से करना होगा। और चैप्टर काफी बड़ा है, इसीलिए एक ही पार्ट में ये संभव नहीं है इसको कराना, क्योंकि केंद्र सरकार जो है वो अपने आप में ही बहुत बड़ा है। इसमें हम संसद, राज्यसभा, लोकसभा, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, है ना, तो इन सभी के बारे में हम पढ़ते हैं, तो इसीलिए इसके जो है वो पार्ट बनेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन वन, आज हम करने वाले हैं राज्यसभा से रिलेटेड सभी प्रश्न। भारतीय संसद का द्वितीय या उच्च सदन कौन सा है? भारतीय संसद का द्वितीय या उच्च सदन कौन सा है? तो इसका सही उत्तर है राज्यसभा। यदि पूछा जाए कि भारतीय संसद का प्रथम या निम्न सदन कौन सा है तो उत्तर होगा आपका लोकसभा। क्वेश्चन नंबर टू, संविधान के अनुसार राज्यसभा के सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी हो सकती है? संविधान के अनुसार राज्यसभा के सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी हो सकती है? तो इसका सही उत्तर है 250। वर्तमान में 245 है और जिसमें से 233 जो हैं वो राज्यों से और 12 सदस्य जो हैं वह राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत होते हैं। तो ये सभी राज्यसभा के सदस्यों की संख्या है। वहीं लोकसभा के सदस्यों की हमने बात की थी तो अधिकतम 550 सदस्य जो है वो होते हैं, जिसमें से जो दो सदस्य पहले शामिल थे उनको हटा दिया गया है। पहले पाँच सौ बावन थे और जो कि वर्तमान में 550 हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थ्री, राज्यसभा में 12 सदस्यों को मनोनीत कौन करते हैं? तो देखिए राज्यसभा में जो 12 सदस्य मनोनीत किए जाते हैं वो राष्ट्रपति के द्वारा किए जाते हैं और ये सभी सदस्य जो हैं वो कला, साहित्य, विज्ञान, खेल, समाज सेवा, यहाँ के जो अनुभवी व्यक्ति होते हैं उनको मनोनीत करते हैं। कौन? राष्ट्रपति मनोनीत करते हैं। और यही 12 सदस्य जो हैं राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत किए जाते हैं जो, तो वो राष्ट्रपति के निर्वाचन में शामिल नहीं होते हैं।
नेक्स्ट है, राज्य विधानमंडल द्वारा कितने सदस्य राज्यसभा में निर्वाचित होते हैं? तो हमें पता है कि राज्यसभा के कुल सदस्य जो हैं वह 245 हैं वर्तमान में, जिसमें से 233 सदस्य राज्य विधानमंडल द्वारा और बाकी 12 सदस्य राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत होते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फाइव, राज्यसभा में सदस्यों का चुनाव किस पद्धति के अनुसार संघ के विभिन्न राज्यों और संघीय क्षेत्रों की विधानसभाओं के सदस्यों द्वारा किया जाता है? तो यहाँ एक प्रश्न तो यही बनता है कि राज्यसभा में जो सदस्य हैं वो कौन होते हैं? वो संघ के विभिन्न राज्यों और संघीय क्षेत्रों की विधानसभाओं के सदस्य होते हैं। तो इनका चुनाव जो है वो होता है आनुपातिक प्रतिनिधित्व की एकल संक्रमणीय पद्धति द्वारा। कौन सी पद्धति से होता है? आनुपातिक प्रतिनिधित्व की एकल संक्रमणीय पद्धति द्वारा। नेक्स्ट है क्वेश्चन सिक्स, राज्यसभा के सदस्यों की क्या योग्यताएँ हैं? तो राज्यसभा के सदस्यों की क्या योग्यताएँ हैं? पहले तो याद रखना है भारत का नागरिक हो, सेकंड पागल या दिवालिया ना हो, किसी लाभ के पद पर आसीन ना हो, ठीक है। तो और उसके अलावा जिसकी उम्र 30 वर्ष या इससे अधिक हो वह राज्यसभा का सदस्य बनने योग्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल कितना होता है? राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल कितना होता है? तो उनका कार्यकाल होता है छह वर्ष का। राज्यसभा जो एक स्थायी सदन है, उच्च सदन है, तो उनके सदस्यों का जो कार्यकाल है वो छह वर्ष का होता है और हर दो वर्ष बाद एक तिहाई सदस्य सेवानिवृत्त हो जाते हैं, यानी हर दो वर्ष बाद एक तिहाई सदस्य जो है वो रिटायर्ड हो जाते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एट, राज्यसभा में के कितने पदाधिकारी होते हैं? राज्यसभा के कितने पदाधिकारी होते हैं? तो इसका आंसर है वहाँ पर दो पदाधिकारी होते हैं, एक होते हैं सभापति और एक होते हैं उपसभापति। राज्यसभा के जो पदाधिकारी होते हैं वो दो होते हैं, सभापति और उपसभापति। सभापति जो होते हैं वह तो हमारे जो उपराष्ट्रपति होते हैं वही राज्यसभा के सभापति कहलाते हैं, और उपसभापति जो होते हैं वो राज्यसभा के सदस्यों में से ही जिसे बनाया जाता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर नाइन, राज्यसभा के पदेन सभापति कौन होते हैं? उपराष्ट्रपति होते हैं।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर टेन, राज्यसभा किसका प्रतिनिधित्व करती है? राज्यसभा किसका प्रतिनिधित्व करती है? तो भाई राज्यसभा जो है वो राज्यों का प्रतिनिधित्व करती है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर इलेवन, राज्यसभा में उपसभापति कौन होता है? तो सभापति हमने जाना कि उपराष्ट्रपति ही राज्यसभा के सभापति होते हैं, जो कि राज्यसभा के सदस्यों में से नहीं आते हैं, ठीक है, याद रखना है। लेकिन जो उपसभापति होते हैं वो राज्यों में से, राज्यसभा अपने सदस्यों में से किसी एक को छह वर्ष के लिए उप, उपसभापति निर्वाचित करती है। तो कंफ्यूज नहीं होना है, क्योंकि हम यदि लोकसभा की बात करते हैं तो वहां हमने देखा कि अध्यक्ष और उपाध्यक्ष जो है वो लोकसभा जो है वह अपने सदस्यों में से ही किसी को बनाती है, लेकिन राज्यसभा में केवल उपसभापति को ही बनाया जा रहा है सदस्यों में से, राज्यसभा के सदस्यों में से, और सभापति तो हम जानते हैं उपराष्ट्रपति होते हैं। नेक्स्ट है ट्वेल्व क्वेश्चन, विधायी शक्तियों का क्या कार्य है? विधायी, ये बात हम बहुत पहले से जानते हैं कि विधायी मतलब कानून, तो विधायी शक्ति का कार्य क्या होगा? कानून का निर्माण करना। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, संसद को किन सूची में कानून बनाने का अधिकार प्राप्त है? संसद यानी केंद्र को किन सूची पर कानून बनाने का अधिकार है? तो हमारी जो केंद्र है वह संघ सूची और समवर्ती सूची, इन दोनों पर कानून बना सकती है। वहीं हम राज्यों के विधानमंडल की बात करें तो वह राज्य सूची और समवर्ती सूची, इन दोनों पर कानून बनाती है। ठीक है, तो याद रखना है समवर्ती सूची पर केंद्र और राज्य दोनों ही कानून बना सकते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, संविधान में संशोधन का प्रस्ताव का अधिकार किसे है? संविधान में यदि संशोधन का प्रस्ताव है तो यह अधिकार जो है वो संसद को है, जिसमें लोकसभा और राज्यसभा दोनों शामिल हैं। क्वेश्चन फिफ्टीन, राष्ट्रीय वित्तीय का पूर्ण अधिकार किसे है? पूर्ण अधिकार राष्ट्रीय वित्तीय का, तो यह अधिकार है भारतीय संसद को। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, प्रतिवर्ष वित्त मंत्री द्वारा प्रस्तावित बजट राष्ट्रीय आय व्यय का लेखा किस सदन की स्वीकृति के बिना आय व्यय संबंधी कार्य नहीं किया जा सकता? तो प्रतिवर्ष जो वित्त मंत्री द्वारा प्रस्तावित बजट होता है वो किस सदन की स्वीकृति के बिना स्वीकार नहीं किया जा सकता, संबंधी कार्य नहीं किया जा सकता? तो यह है लोकसभा। लोकसभा की स्वीकृति जो है वो जरूरी है बजट में, वित्त मंत्री द्वारा जो प्रस्तावित बजट होता है उसमें। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, संविधान के अनुसार संघीय कार्यपालिका यानी कि हमारी मंत्रिमंडल किसके प्रति उत्तरदायी होगी? तो हमारी जो मंत्रिमंडल है, कार्यपालिका जो है वह संसद के प्रति उत्तरदायी होती है और विशेषकर वह लोकसभा, व्यवहार में वह लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है। नेक्स्ट है क्वेश्चन 18, मंत्रिमंडल कब तक अपने पद पर रह सकता है? देखिए मंत्रिमंडल जो है वो कब तक अपने पद पर रह, रह सकता है? जो कि लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है, तो लोकसभा का विश्वास प्राप्त होता है तब तक वह अपने पद पर रह सकता है। यदि अविश्वास प्रस्ताव लोकसभा में आता है तो पूरी मंत्रिमंडल प्रधानमंत्री सहित सभी अपने पद से इस्तीफा दे देते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन 19, संसद को निर्वाचन संबंधी शक्तियां किस अनुच्छेद में है? संसद की जो निर्वाचन संबंधी शक्तियां हैं वह किस अनुच्छेद में है? तो इसका सही उत्तर है अनुच्छेद चौवन। ठीक है, पिछले वीडियो में हमने दो अनुच्छेद किए थे, यदि आपने नहीं पढ़ा है लास्ट वीडियो तो पढ़िएगा उसको, वहां हम दो अनुच्छेद कर चुके थे। यहाँ हमने इस अनुच्छेद की बात की है अनुच्छेद चौवन। ठीक है, तो लगभग हर वीडियो में दो अनुच्छेद जो हैं उनके बारे में हम बात करेंगे, जिससे आपको उस चीज को याद करने में भी आसानी रहेगी कि उससे संबंधित क्या बात यहाँ रखी गई है, क्योंकि सभी अनुच्छेदों को एक साथ याद रखना इतना पॉसिबल नहीं होता है। तो इसी तरीके से आप याद रखिएगा, जिससे कि स्टेटमेंट जो है उसके साथ याद रखेंगे तो वो चीज याद रहती है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, किस अनुच्छेद के अनुसार संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य और राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत सदस्य उपराष्ट्रपति का निर्वाचन करते हैं? तो देखिए उपराष्ट्रपति का निर्वाचन कौन कर रहे हैं? उपराष्ट्रपति का निर्वाचन कर रहे हैं लोकसभा और राज्यसभा के निर्वाचित सदस्य और राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत वो बारह सदस्य। तो यह हमें मिलता है अनुच्छेद छियासठ में। ठीक है, एक और अनुच्छेद हमें याद करने को मिला कि अनुच्छेद छियासठ जो है वहां उपराष्ट्रपति के निर्वाचन की बात लिखी हुई है। नेक्स्ट है क्वेश्चन ट्वेंटी वन, राष्ट्रपति सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों पर महाअभियोग का प्रस्ताव का अधिकार किस सदन की स्वीकृति पर है? राष्ट्रपति और सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश, इन दोनों पर महाअभियोग का प्रस्ताव का अधिकार किस सदन की स्वीकृति पर है? तो यह है राज्यसभा और लोकसभा यानी संसद की स्वीकृति पर। नेक्स्ट है क्वेश्चन ट्वेंटी टू, उपराष्ट्रपति को पद से हटाने का प्रस्ताव पहली बार किस सदन में आएगा? तो देखिए थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे तो हमें पता लगेगा कि उपराष्ट्रपति जो राज्यसभा के राज्यसभा में से ही चुनकर आए हैं, ठीक है ना, राज्यसभा से ही निर्वाचित। उपराष्ट्रपति को पद से हटाने का प्रस्ताव पहली बार किस सदन में आएगा? तो हमें पता है उपराष्ट्रपति जो है वह किस सदन के हैं? उपराष्ट्रपति राज्यसभा के हैं।
उपराष्ट्रपति को पद से हटाने का प्रस्ताव पहली बार किस सदन में आएगा? तो हमें पता है कि उपराष्ट्रपति जो है वो राज्यसभा के सभापति होते हैं, तो वह राज्यसभा में सबसे पहले यह प्रस्ताव आएगा। यदि उपराष्ट्रपति को पद से हटाने का प्रस्ताव आएगा वो सबसे पहले राज्यसभा में आएगा, उसके बाद लोकसभा में आएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 23, राज्यसभा को कौन से दो विशेष अधिकार हैं जो लोकसभा को नहीं है? राज्यसभा को ऐसे कौन से विशेष अधिकार हैं जो लोकसभा को नहीं है? देखिए, अनुच्छेद दो सौ उनचास के अनुसार और अनुच्छेद 312 के अनुसार, पहले तो ये याद रखना है कि अनुच्छेद दो सौ उनचास और 312 के अनुसार राज्यसभा को दो विशेष अधिकार हैं जो लोकसभा को नहीं है। ठीक है, याद हो गए आपको अनुच्छेद दो सौ उनचास और अनुच्छेद 312। अब देखते हैं इनमें क्या है। अनुच्छेद दो सौ उनचास के अनुसार राज्यसभा में उपस्थित और मतदान में भाग लेने वाले सदस्यों के दो तिहाई बहुमत से राज्य सूची के किसी विषय को राष्ट्रीय महत्व का विषय घोषित कर सकती है। वह राज्य सूची के विषय पर कानून बनाने का अधिकार संसद को मिल जाता है। ठीक है, हमें पता है कि राज्य सूची पर राज्य कानून बना सकता है, ठीक है, और केंद्र सूची जिस पर केंद्र कानून बनाती है, लेकिन राज्य सूची, राज्य यदि चाहता है तो राज्यसभा में उपस्थित और मतदान में भाग लेने वाले दो तिहाई सदस्यों के बहुमत से राज्य सूची के किसी विषय को यदि राष्ट्रीय महत्ता देनी है तो राज्य जो है वह संसद को यह अधिकार दे सकता है कि वह इस पर कानून बना सके। ठीक है, तो यह अधिकार किसको है? केवल राज्यसभा को। अनुच्छेद 312 में है कि राज्यसभा का दो तिहाई बहुमत से ही जो अखिल भारतीय सेवाएं हैं, आईएएस, आईएफएस, ठीक है, अखिल भारतीय सेवाएं जो हैं वो स्थापित करने का अधिकार यह भी केंद्र सरकार को दे सकती है। कौन दे सकती है? राज्यसभा। ठीक है, याद रखना है। तो ये दोनों अधिकार जो है वो राज्यसभा को है, जिसको कि वह कानून बनाने के लिए संसद को सौंप सकती है। तो ये था आज का अंतिम प्रश्न। I hope आपको अच्छे से समझ में आया होगा। तो आपको लैंग्वेज जो है वो समझनी जरूरी है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसके नेक्स्ट पार्ट के साथ। Thank you.